दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग? तो स्वागत है हमारे YouTube channel CS AKY BOLLYWOOD NEWS पर। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों आपको बता दें कि मनारा चोपड़ा और मुनव्वर फारूकी की शादी को लेकर खबरें सामने आ रही हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि मुनव्वर फारूकी ने पिछले महीने ही गुपचुप तरीके से दूसरा निकाह कर लिया था और शादी के बाद से ही मुनव्वर अपनी दूसरी पत्नी महजबीन कोटवाला के साथ लाइमलाइट से दूरी बनाए हुए हैं। वहीं दोस्तों हाल ही में मुनव्वर की दूसरी शादी पर बिग बॉस 17 फेम Manara Chopra ने रिएक्शन दिया। दोस्तों बता दें कि stand up comedian Munawar Faruqui की पर्सनल लाइफ हमेशा टॉक ऑफ द टाउन रही है और लॉकअप सीजन 1 में पहली शादी और बच्चे के सच का खुलासा हो या फिर बिग बॉस 17 के घर में रिलेशनशिप हो, मुनव्वर ने कई बार हेडलाइंस में जगह बनाई है। वहीं पिछले महीने उनकी दूसरी शादी चर्चा में रही थी। बता दें कि पिछले महीने खबर आई कि मुनव्वर फारूकी ने मेकअप आर्टिस्ट महजबीन कोटवाला के साथ दूसरा निकाह कर लिया था। भले ही कपल ने अभी तक अपने निकाह की फोटोज शेयर नहीं की है, लेकिन दोनों सोशल मीडिया पर एक दूसरे पर प्यार लुटाने में पीछे नहीं रहते हैं। वहीं महजबीन पहले से तलाकशुदा और एक बेटी की मां भी हैं। लेकिन दोस्तों मुनव्वर फारूकी के निकाह को लेकर अब मनारा चोपड़ा ने रिएक्शन दिया है। हाल ही में मनारा एक इवेंट में शामिल हुई थी, वहां से निकलते हुए पेपराजी ने उनसे मुनव्वर की शादी को लेकर सवाल किया। जब पेपराजी ने पूछा कि वह मुनव्वर की शादी को लेकर क्या कहना चाहती हैं, तब मनारा ने मुस्कुराते हुए मुंह बंद करने का रिएक्शन दिया था और उन्होंने इशारों इशारों में जवाब दिया कि वह इस बारे में कुछ नहीं बोलना चाहती हैं। दोस्तों इस इवेंट में मनारा चोपड़ा ने गोल्डन और ब्लैक कलर की ड्रेस पहनी थी जिसमें वह लाजवाब लग रही थी। उन्होंने डायमंड ज्वेलरी से अपने लुक को पूरा किया था और बालों को खुला रखा हुआ था और उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। बता दूं कि बिग बॉस 17 में मनारा चोपड़ा और मुनव्वर फारूकी की शुरू में काफी अच्छी बॉन्डिंग दिखी थी, लेकिन आयशा खान की एंट्री के बाद दोनों के बीच बहुत घमासान हुआ था। आयशा ने खुलासा किया था कि मुनव्वर ने टू टाइमिंग की है और उन्हें वह एक्स नाजिला को एक साथ डेट किया है, लेकिन बाद में मुनव्वर का पूरा ध्यान आयशा पर चला गया और उनकी दोस्ती खराब हो गई और दोनों के बीच कई बार गंदी लड़ाई देखने को भी मिली थी।